नमस्कार, चंडीगढ़ दूरदर्शन केंद्र से आपका स्वागत है। हम इस विशेष कार्यक्रम में जो कि Chandigarh Speaks है, इसमें आपका स्वागत करते हैं और आज हम समान नागरिक संहिता इस विषय पर बातचीत करने जा रहे हैं। दर्शकों, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे देश के संविधान में आईपीसी, सीआरपीसी, एविडेंस एक्ट हैं जो कि आपराधिक कानून से जुड़े हुए हैं, सिविल से जुड़े हुए कानून हैं जिसमें जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है वो आता है, ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट आता है, सिविल प्रोसीजर कोड आते हैं। तो ये जो आपराधिक और सिविल प्रवृत्ति के जो हमारे लॉज हैं वो सभी धर्मों में, सभी लोगों में एक समान ढंग से लागू क्यों नहीं होते, या इन्हें होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। आ, शादी हो, तलाक हो, भरण पोषण का अधिकार की बात हो, उत्तराधिकार जैसे मामलों की बात हो, तो इसमें सभी धर्मों की बराबरी और समानता की ज़रूरत मानी गई। हमें वोट देने का अधिकार है, हमें और अन्य अधिकार हैं जिसमें कि धार्मिक स्वतंत्रता की, जीवन यापन से जुड़े हुए अधिकार हैं और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार हैं। जब देश की संविधान सभा देश का संविधान बना रही थी तो जब 26 जनवरी 1950 को हमारे देश का संविधान लागू हुआ तो उसमें भी यूसीसी यानी Uniform Civil Code का जिक्र हुआ इस संदर्भ में कि संविधान के अनुच्छेद चार में के चौवालीसवें अनुच्छेद में जो लिखा है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के आधार पर यह कहता है, राज्य भारत के समस्त राज्य क्षेत्र में नागरिकों के लिए एक समान नागरिकता संहिता सुनिश्चित करने का प्रयास करेगा। और क्या ये समान का अर्थ सर्वनिष्ठ है? क्या सुनिश्चित करने का प्रयास क्या सुनिश्चित करेगा? ये है। इन्हीं सभी मुद्दों पर हम आज बातचीत करेंगे। जो संदर्भ ये है कि वर्तमान में बाईसवें विधि आयोग ने इस संबंध में सुझाव मांगे हैं, यानी यूसीसी के बारे में, और एक अनुमान के अनुसार 20 लाख से अधिक सुझाव आ चुके हैं। आज दूरदर्शन केंद्र के इस स्टूडियो में हमारे बीच विभिन्न जो एक्सपर्ट्स हैं, मैं उनसे आपका परिचय कराता चलूं। हमारे बीच Dr. Supinder Kaur हैं, आप प्रोफेसर हैं Department of Laws में Panjab University Chandigarh में। मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमारे साथ श्री Anirudh Dhanda जी हैं, आप अधिवक्ता हैं, Advocate हैं, पंजाब एवं Haryana High Court में आप प्रैक्टिस करते हैं। Anirudh Dhanda साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस कार्यक्रम में Chandigarh Speaks में। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार श्री Ajay Bhardwaj जी हैं, उनका स्वागत करते हैं।
दर्शकों, हम बातचीत शुरू करते हैं। जैसा कि हमने बात कही कि जो सुपिंदर कौर मैम हैं, आप पर्सनल लॉज की स्पेशलाइजेशन रखती हैं, तो मैम आपका विचार इस यूसीसी को लेकर क्या है, जो अभी ये मुद्दा है, जिस जैसा कि जो बैकग्राउंड है कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भोपाल में एक जनरली जनसभा के दौरान इसका जिक्र किया कि एक देश एक कानून होना चाहिए, तो उस पर विभिन्न विचार और लोगों के विचार और पूरा देश इस पर बातचीत कर रहा है। Dr. Supinder Kaur, एक लॉ की एक्सपर्ट होने के नाते आप हमारे श्रोताओं को समझाएं।
सर, आज जब हम बात कर रहे हैं Uniform Civil Code पे, तो जैसे आपने शुरुआत भी करी कि ये हम अपने संविधान की बात करते हैं, तो Uniform Civil Code जो है एक संवैधानिक मुद्दा है, ना कि एक पॉलिटिकल मुद्दा। संविधान की जब हम बात करते हैं, हमारा संविधान है जो हमें equality, equity, sovereignty, secularism, unity, fraternity, सारी चीज़ों की बात करता है। तो Uniform Civil Code जो एक लॉ, एक सिविल लॉ सबके लिए, पर्सनल लॉ सबके लिए समानता की बात करता है, उसके विषय में मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन ये कहती हैं, being a teacher of family law, कि Uniform Civil Code होना चाहिए। अगर मैं कहूँ होना चाहिए तो उसके लिए मेरा जो, जो पक्ष है वो इसलिए मैं रख रही हूँ होना चाहिए, क्योंकि जब हम सारे पर्सनल लॉज पढ़ते हैं जिसमें मैरिज से रिलेटेड लॉ हैं, प्रॉपर्टी से रिलेटेड लॉ हैं, सक्सेशन से रिलेटेड लॉ हैं, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी से रिलेटेड लॉ हैं, चाहे वो हिंदूज़ का है, हिंदूज़ का कोडिफाइड है, और मुस्लिम्स का जो है वो अनकोडिफाइड है, जो कि कस्टमरी है। जब आप वो दोनों लॉज को, कस्टम्स एंड लॉज को थॉरोली पढ़ोगे तो उसमें बहुत सारी समानताएँ अभी भी हैं प्रेजेंटली लॉ में, एक कोडिफाइड लॉ में, personal law of one of the community में, और दूसरा जो कस्टमरी लॉ है, पर्सनल लॉ है दूसरी कम्युनिटी में। तो प्रेजेंटली भी हम उनमें बहुत सारी समानताएँ देख सकते हैं, जो कि एक बेसिक फीचर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को ऑलरेडी कंप्लीट करता है। तो इसका मतलब ये है कि अगर हम इस संवैधानिक मुद्दे को आगे बढ़ाना चाहते हैं, जैसे आपने कहा 20 लाख से ऊपर सुजेशन आ चुके हैं, तो उसमें बहुत सारे लोग होंगे जो कहेंगे कि होना चाहिए, बहुत सारे हैं जिन्होंने कहा कि नहीं होना चाहिए। जब हम होने चाहिए की बात करते हैं तो होने चाहिए में हमारे पास ऑलरेडी एक बहुत वैलिड ऑब्जर्वेशन ये है कि सिमिलैरिटीज़ ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हैं हमारे पर्सनल कोड में। जब हम ना होने की बात करते हैं तो ना होने में तो एक लौता जो एक पॉइंट है वो आ जाता है कि हम सेकुलरिज्म की बात करते हैं, जो कि सारे रिलीजन्स की रिस्पेक्ट की बात आती है। रिलीजन्स एंड कस्टम दो, वैसे अगर हम उन्हें समझे तो दो अलग-अलग चीज़ें हैं, पर ये हमारा कस्टम ही है जिसने हमारे रिलीजन को बहुत ज़्यादा, अ, कंफर्म कर दिया है या उस फेथ को बहुत ज़्यादा डेवलप कर दिया है। तो हमने रिलीजन एंड कस्टम को मिक्स कर लिया है, तो हम वो कस्टम नहीं छोड़ना चाहते, उसको हमने रिलीजियस फेथ बना लिया है। इसलिए हमें मुश्किल आती है कि हम अपना कस्टम छोड़ के एक यूनिफॉर्मिटी की तरफ कैसे बढ़ जाएं। तो सेकुलरिज्म क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है, उसको ओबे करने के लिए हमें वो सेकुलरिज्म का पॉइंट भी मेंटेन करना पड़ता है। तो वहाँ जाके हमारा, हम उस पक्ष में एक, एक ना की तरफ चले जाते हैं कि ये नहीं होना चाहिए।
और Uniform Civil Code आज का जब डिस्कशन हो रहा है, आज पूरे देश में इसका जब डिस्कशन हो रहा है, उसका बेसिक फोकस इस बात में है कि हमने जेंडर इक्वलिटी की तरफ जाना है। सो Uniform Civil Code जो है, it is more I think related to equality of both the genders in respect to all the personal aspects of a custom और of a law of any community.
ji.
So इस ऑब्जर्वेशन के साथ अगर हम आगे बढ़ते हैं तो हमारे लिए बहुत आसान हो जाता है एक संवैधानिक पाठ जो चैप्टर चार है कॉन्स्टिट्यूशन का, जो हमारे डॉक्टर अंबेडकर हैं उनका एक विजन था कि चैप्टर चार का directive principle article 44 it should have been part of fundamental right, जो कि इन्फोर्समेंट की बात करता है। अगर आप फंडामेंटल राइट्स को भी ध्यान से पढ़ोगे, कोई भी फंडामेंटल राइट एब्सोल्यूट नहीं है, वो भी रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस के साथ ही है। On the contrary article 44 directive principles की बात करता है जो कि डायरेक्शंस हैं, जिसका पार्ट हमने Uniform Civil Code को बना लिया।
जी।
तो वो डायरेक्शंस को भी, डायरेक्शंस में भी विद रिस्ट्रिक्शंस ही आता है। मोर और less fundamental right and directive principles में डिफरेंस इन्फोर्समेंट का ही है, बट इन्फोर्समेंट फंडामेंटल राइट की भी वहाँ स्टॉप हो जाती है जहाँ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन आती है।
जी।
तो वैसा ही gist direct directive principle article 44 Uniform Civil Code का भी है। तो इसको अडेप्ट करने में मुझे लगता है इतनी समस्या होनी नहीं चाहिए।
जी, आपकी बातें और आपने समान जो संहिता है, नागरिक संहिता, उसके बारे में बात की। विधि और जो न्याय मामलों से जुड़ी संसदीय समिति है, उन्होंने भी विधि आयोग और विधि मंत्रालय के प्रतिनिधियों से विभिन्न बैठकें ली और इस समिति के अध्यक्ष भाजपा सांसद सुशील मोदी हैं। आ, हम चलते हैं हमारे जो एक्सपर्ट हैं Anirudh Dhanda साहब, आपके पास। आप जो न्याय कानून और संविधान से जुड़े हुए हैं, प्रैक्टिस करते हैं, तो आपका इस पे क्या विचार है?
नहीं, मैं पहले तो ये कहूँगा कि आपने पहले आपने भी मैम ने भी आर्टिकल 44 की बात करी, उसमें उसमें लिखा है कि the state shall, when you read this phrase shall, it emphasizes. जब जितना क्रिटिसिज्म है कि ये डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं, बाइंडिंग नहीं है, लेकिन if you go by the language, it there is lot of emphasis that it the state must endeavour, and then it goes on to say to bring about in the entire territory of India. Mm-hmm. So no territory of India should be left out. And uh, secondly, as ma'am very rightly you said, that uh, हम पॉलिटिक्स को छोड़ के अगर हम अदरवाइज नागरिक की बात करें, देश की बात करें, तो क्यों नहीं? एक क्रिटिसिज्म ये बहुत है, बड़ा है कि ये अब क्यों? मैं कहता हूँ कि अब क्यों नहीं, ये कभी ना कभी तो होना है और why not? And secondly, ये जो जैसे मैम ने कहा कि हम कस्टम्स को रिलीजन मान के उसको अपोज कर रहे हैं, which on the very basis गलत है।
कस्टम्स को अगर हम एज कस्टम्स रखें तो वो फॉलो हो सकती हैं। अभी तो वैसे खैर वो सिविल कोड का ढांचा क्या होगा ये हमारे सामने नहीं है, लेकिन मैं बहुत श्योर हूँ कि जब वो ढांचा हमारे सामने आएगा तो वो अपोजिशन करने के लिए हमारे पास कोई ख़ास इशू नहीं बचेंगे।
जी, आपने एक जो पॉजिटिव एस्पेक्ट्स हैं इसके इसके बारे में बताया और जैसे कि हमने सुशील मोदी जी की बात कही कि उन्होंने भी कहा है कि हर कानून में कुछ अपवाद हैं, विशेष रूप से जो आदिवासियों का संदर्भ है कि उन्हें यूसीसी में कैसे रखें, उनके कस्टम्स और उनके जो मान्यताएँ हैं उनको लेकर। और विपक्षी दल भी हैं जो कह रहे हैं कि ये जो चार राज्यों के विधानसभा चुनाव हैं या लोकसभा चुनाव 2024 आने वाले हैं, तो इस समय में क्यों। हम राय जानना चाहेंगे हमारे तीसरे एक्सपर्ट Ajay Bhardwaj जी से, से आप वरिष्ठ पत्रकार हैं, आपका इसको लेकर क्या ओपिनियन है समान नागरिक संहिता पर?
देखिए, एक बात है कि नेशन के सामने एक मंथन का मुद्दा उठा है। अभी नेशन ने इसके बारे में मन बनाना है, कैसे बनेगा, बनेगा या नहीं बनेगा, ये एक एस्पेक्ट है।
जी।
तो मैं इस चीज़ की ज़रूर एक तरह से तारीफ़ करता हूँ कि एक contentious issue has been thrown into the society for discussion. अभी लॉ कमीशन ने सिर्फ सजेशंस मांगे हैं और आज हमारा सारा समाज इस चीज़ पे चिंतन कर रहा है, इस चीज़ पे मंथन कर रहा है कि क्या ये होना चाहिए और नहीं होना चाहिए।
जी।
और and it takes us back to 1946, जब पंडित नेहरू ने कॉन्स्टिट्यूशन का कुछ बन रहा था, I am not an expert constitution में, तो उन्होंने कहा था कि ये एक व्यवधान रखना चाहिए ये कॉमन सिविल कोड का।
कोड के बारे में।
तो उन्होंने तभी विजुअलाइज कर लिया था कि इतनी डाइवर्स सोसाइटी है, इतनी डाइवर्स कस्टम्स हैं, इतनी डाइवर्स, मतलब जैसे हम कहते हैं अपनी पारंपरिक परिभाषा में कि हर ढाई कोस में भाषा बदल जाती है, हर स्टेट की अपनी भाषा है, and we have all communities, Muslims, Christians, Parsis, Hindus and all living together. तो उन्होंने एक preamble, preamble may not be a right word, I mean I am sure they will not agree with it, लेकिन एक उन्होंने एक प्रोविजन डाल दिया कि एक यूनिवर्स अपना कॉमन कोड बनना चाहिए इस समाज को जोड़ने के लिए।
जी।
अगर इस समाज में आईपीसी कॉमन है अगर इस समाज में सीआरपीसी कॉमन है, अगर इस समाज में बाकी के सारे लॉ कॉमन, लॉज कॉमन हैं, तो इस समाज की एक सभ्यता को डिस्क्राइब करने के लिए भी एक कॉमन लॉ बनना चाहिए। It was laid in the constitution non not unwittingly by the framers of, उसमें अंबेडकर जी का भी योगदान है, पंडित नेहरू का भी है और सभी बुद्धिमान लोगों का था। अब नरेंद्र मोदी की सरकार ने क्या किया है कि इस इशू को पब्लिक में आ, मतलब आ, मंथन के लिए और दोबारा चिंतन के लिए इसको दिया है।
छोड़ा।
अब इससे चिंतन में दो चीज़ें जो मुझे स्वाभाविक रूप में समझ आती हैं वो ये हैं कि क्यों ना एक ही सिविल कोड हो। इसमें मैं किसी कम्युनिटी को नहीं देखता हूँ, इसमें मैं देखता हूँ एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन को, इसमें मैं देखता हूँ एम्पावरमेंट ऑफ चिल्ड्रन को, इसमें मैं देखता हूँ empowerment of other sections which are being left by the individual. Christians का अपना कोड है, मुस्लिम्स का अपना कोड है, हिंदूज का अपना कोड है। तो वो एक कहीं ना कहीं एक मुझे लगता है कि एक section of humanity is deprived. तो वो अगर सिविल एक कॉमन कोड आता है तो मुझे, मैं तो उसको ह्यूमैनिटेरियन एटीट्यूड से देखता हूँ। मैं उसको देखता हूँ कि empowerment of the left out, whether they belong to this constituency और that constituency, it will come up. तो इसको मुझे नहीं लगता कि हमें देश के नागरिक होते हुए और एक सेकुलर कंट्री होते के होने के लिए, जिसका हम बहुत बड़ा दावा भी करते हैं और हमारी अपनी डाइवर्सिटी के बारे में भी हम इतना बड़ा दावा करते हैं कि हम आ, इतना मतलब विचित्र देश है और इतना विकसित देश है और इतना कल्चरली ग्रोन अप देश है, तो क्यों नहीं हम एक सिविल कोड ऐसा रखें कि जो रिगार्डलेस ऑफ रिलीजन एक एप्लीकेबल होना चाहिए। तो मैं इसको सारे स्वरूप को इस तरह से देखता हूँ।
Ajay Bhardwaj जी ने भी वही बात की, एक देश एक कानून की कही, और केंद्र सरकार ने इस समान नागरिक संहिता पर जो किरण रिजिजू हैं, पृथ्वी विज्ञान मंत्री हैं, उनके नेतृत्व में मंत्री समूह जी ओ एम बनाया है और इसमें चार मंत्री हैं। चार रिजिजू जी के अलावा जी किशन रेड्डी जो कि पूर्वोत्तर की जिम्मेदारी देख रहे हैं, विशेषकर मिजोरम और सिक्किम से जुड़े हुए मामले, आदिवासियों से जुड़े हुए मामले। स्मृति ईरानी इसमें हैं जो महिला अधिकारों पर देख रही हैं, और अर्जुन मेघवाल यूसी से जुड़े हुए कानूनी मुद्दे पर, पहलुओं पर अपनी राय रख रहे हैं। और संकेत है कि उत्तराखंड में शायद इसे पहली बार लागू किया जाए और मध्य प्रदेश और गुजरात में हो। जो इसके कानूनी पक्ष हैं, विशेष रूप से जो परिवार से जुड़े हुए, फैमिली से जुड़े हुए, हम राय जानना चाहेंगे डॉक्टर कौर आपका कि आपका इस पे क्या कहना है कि यदि यूसीसी आता है, किसी भी जो भी फॉर्म तो देर सबेर आएगा, तो वो किस तरह से हमारे लिए या पूरे समाज के लिए बेनिफिशरी के तौर पर लेकर आएगा?
सर, जब पारिवारिक मुद्दों की बात करते हैं तो हमारे पास देखो मैरिज प्रॉपर्टी जिसे हम सक्सेशन की बात करते हैं, सक्सेशन भी दो तरह का है, इंटरस्टेट सक्सेशन है, एक जो है हमारा टेस्टामेंट्री सक्सेशन है।
हम्म।
इंटरस्टेट सक्सेशन होता है जब आपने विल नहीं बनाई और विल बनाने के बिना विल के आपकी प्रॉपर्टी कैसे जाएगी एज़ पर your law और as per your custom, being you belong to any community.
हम्म।
Christian है उनका अलग से है, हिंदूज का अलग है, मुस्लिम्स का अलग है, कस्टमरी है।
उनका अलग है।
जो टेस्टामेंट्री सक्सेशन है वो विल है, विल्स है, देखा जाए तो विल्स पे हमारा कॉमन लॉ है, हमारे इंडियन विल्स एक्ट है या इंडियन अभी सक्सेशन एक्ट है 1925 का, तो उसमें जब हम विल्स, हिंदू की विल रजिस्टर होनी है वो भी वहीं पे रजिस्टर होनी है उसी उसी लॉ के अंडर, किसी मुस्लिम की रजिस्टर होनी है वो भी उसी लॉ के अंडर रजिस्टर होनी है, क्रिश्चियन की होनी है वो भी उसी लॉ के अंडर रजिस्टर होनी है। रजिस्ट्रेशन के लिए मतलब we have a common law. तो अभी भी हम जब हमारी जो मर्जिंग है कस्टम के साथ लॉ की उतनी ही है, स्ट्रॉन्ग है, उतनी ही स्ट्रॉन्ग है। और पारिवारिक मुद्दों में मैरिज सबसे पहले जब आती है तो मैरिज में अदर जो कम्युनिटीज़ हैं except one community that is Muslim, उन्होंने जो पॉलीगैमी है वो प्रोहिबिट कर दी है। It is just in one of the community where polygamy is still existing.
If I, if I, if I may add here,
वो भी
जी।
uh, जब when we immigrate to you know those countries like Western democracies, so there what happens, you know, there you accept it.
yes, I am हाँ, वही वही उसी पॉइंट पे मैं आ रही थी। You you have to accept it, you have to accept it. और बहुत सारा जो हमारा एक एक ना हमारी परसेप्शंस भी बन चुकी हैं फॉर वन पर्टिकुलर कम्युनिटी के वहाँ पे ऐसा होता है जबकि नहीं है। वहाँ भी polygamy to much extent prohibited ही है बाय द कस्टम. अब जो प्रिवेलिंग कस्टम है वो उन्होंने अपने कस्टम के अकॉर्डिंग ही जो है ग्रोथ एक डेवलपमेंट कर ली है। पॉलीगैमी वहाँ भी अब उतनी नहीं है। It is in few of the sub schools और we can say communities where it it exist. और उतना ही अगर हम कोडिफाइड लॉज वाली कम्युनिटीज़ में देखें उतनी बाइगैमी तो I think under the table <laughs> वहाँ पे भी है। So that is one aspect of marriage, marital laws. तो उसको छोड़ के अभी जब इंडियन पीनल कोड की आपने भी बात करी, आपने भी करी, इंडियन पीनल कोड में भी जब बाइगैमी की पनिशमेंट की बात आती है सेक्शन 494 में, वहाँ एक इंडियन पीनल कोड जो कि 1860 का एस्टेब्लिश है, many amendments have been done, but एक पार्ट जो उसकी एक्सेप्शन में अभी तक उन्होंने अमेंडमेंट नहीं करी, दैट is के in case of the parties to marriage they belong to Muslim, वहाँ पे पनिशमेंट ऑफ बाइगैमी नहीं है।
अच्छा।
Hmm.
मतलब वहाँ भी एक अमेंडमेंट अगर वो भी आ जाएगी, जैसे अडल्ट्री को एक न्यूट्रल सेक्शन कर दिया तो वहाँ उस पार्ट में भी अमेंडमेंट आ जाती है, तो पर्सनल लॉ के लिए और भी जो है एक स्ट्रेंथ बन जाती है।
Hmm.
तो marital laws except one this point, और दूसरा जो है एक nature of marriage. Hindu law भी कहता है कि हमारी मैरिज सैक्रामेंटल भी है, कॉन्ट्रैक्ट भी है। मुस्लिम लॉ कहता है कस्टम कि हमारी तो कंट्रैक्चुअल मैरिज है, तो we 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 Marriage in our custom means a civil contract, क्योंकि वहाँ प्रपोजल, एक्सेप्टेंस एंड मेहर है जो कि कंसिडरेशन की बात करता है। हिंदू लॉ में भी कंसिडरेशन की बात आती है, though it is illegal, which is dowry, but it is existing somewhere by the custom. तो हिंदू लॉ ने मान लिया कि हम हम सम बैलेंस ऑफ बोथ हैं, मुस्लिम लॉ ने कह दिया कि नहीं हम तो प्योर कॉन्ट्रैक्ट हैं, जबकि उसमें भी सेरेमनी है, निकाह नामा उसमें भी है, बिकॉज निकाह नामा, नामा मीन्स एन एग्रीमेंट, उनकी लैंग्वेज में वो आ गया तो उन्होंने उसको एग्रीमेंट बना लिया कि वो कंट्रैक्चुअल है।
जी।
हमारे भी प्रपोजल एक्सेप्टेंस हिंदू मैरिजेस में भी है, पर हमने कहते हैं हम पार्शली हैं, हमारी सेरेमोनियल एस्पेक्ट जो है वो ओवर एंड अबव है, पर वो भी एक सिमिलरिटी है। दोनों ही जो मैरिटल पॉइंट्स है अभी भी सिमिलर है।
जी।
मैं कह रही हूँ कि जब तक हमने अभी लॉ नहीं इनेक्ट किया उससे पहले तक भी we are similar on that point.
जी। बिल्कुल, आपकी जो बात है कि कुछ संगठन या कुछ धर्मों के अपने को नुमाइंदे मानते हुए विरोध कर रहे हैं।
और जो सर डेवलप्ड कम्युनिटी है जो नहीं अपोज करती जिसे कहते हैं, वो उनको ये चीज़ अंडरस्टैंडिंग में आ चुकी है कि we are quite similar, that's why this succession is open today, सबके बीच ओपन है।
जी।
It is not a particular sect और community we are talking about कि जो इसकी बात कर रहे हैं, सारे इसकी बात कर रहे हैं। तो third point I will come to succession. Succession as I told you कि विल्स के लिए हम कहीं ना कहीं डिपेंड करते हैं, had it been we belong to any community we depend upon a law, जबकि विल्स भी एक कस्टम है in one of the community और हमारे जो है वो लॉ है।
जी बिल्कुल।
नहीं, ये, ये
इंटरेस्ट
इसमें हम्म, इसमें जो बात है कि भी नागरिक अपने धर्म या समुदाय को कानून की आड़ में गैर बराबरी का शिकार ना हो, बेसिकली आप ये कहना चाह रहे हैं।
थोड़ा ज़्यादा।
और क्या सभी धर्मों के जो निजी कानून है, पर्सनल लॉज हैं, क्या एक झटके में ख़त्म कर देने चाहिए, समान कानून बना बनाया जाना चाहिए, या उन धर्मों के निजी कानून ऐसे संशोधन को लें जो प्रगतिशील हों? हांडा साहब, ढांडा साहब, आपका इस पे क्या विचार है कि जो मैम ने जो तीन चार पॉइंट्स थ्रो किए हैं उस पर आप अपनी प्रतिक्रिया दें।
देखिए, बेसिकली बात तो यही है कि what it aims at, aim तो ये है कि जेंडर इक्वालिटी, जेंडर पैरिटी और gender justice, this is the main aim, और इससे बाहर तो जा ही नहीं सकते। Ultimately as ma'am was saying, it affects marriage, divorce, adoption, inheritance, बेसिकली यही मुद्दे हैं।
जी।
और ये सबसे ज़्यादा किसको अफेक्ट करते हैं? विमेन को। Women and as he rightly said child empowerment की बात है। I I wish to say another thing.
जी।
जब हम पहले भी मैं वो बात कर रहा था, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स और राइट्स की बात करते हैं कि राइट्स तो डिफरेंट हैं, ये तो जस्टिशिएबल नहीं है। So when right under article 14 ma'am, when uh, the right to equality is there, whether that should uh, be paramount or uh, the customary law. You see, you, it can, cannot be in contradiction to that. So in case UCC, Uniform Civil Code, Code is an act, is a step towards giving right to equality, why not? There is no reason to uh, refuse it.
जी।
और फिर वही मुड़ के फिर वापस आके उसी पे बात करता हूँ कि
जी।
जेंडर इक्वालिटी, जेंडर जस्टिस और जेंडर पैरिटी ये होनी चाहिए। किसी भी समाज में कुछ ऐसे जो कि आई मीन विमेन या चिल्ड्रन, उनको अगर हम दरकिनार रख के ज़िंदगी जीने की कोशिश करें, ये कामयाब ज़िंदगी नहीं हो सकती।
बिल्कुल ढांडा साहब, आपने जो लैंगिक भेदभाव की बात कही या जो अस्वस्थ और अवैज्ञानिक जो प्रथाएं हैं, कुरीतियां हैं, उन सबको दूर करने की बात कही, और वैसे भी देश के कानून में समय-समय पर बदलाव होते आए हैं, सुधार किए गए हैं। मैं Ajay Bhardwaj जी से जानना चाहूँगा कि इसका देश हित, समाज हित या बेसिकली हमारी जो इंटीग्रिटी है हमारे देश के सीमाओं और दूसरी सारी चीज़ों से जुड़ी हुई, क्या इसके रिपरकशंस या क्या इसके नज़रिए हैं?
देखिए, एक बात, एक बात है कि we have been a progressively evolutionary kind of a society.
जी। जी।
हमने सती प्रथा को भी बैन किया, हमने और इस तरह की कई कुरीतियों को बैन किया, ठीक है।
विडोरी मैरिज।
I can't name all the aberrations जो हमारे सोसाइटी में थी।
ji.
तो उस सारी उस उसमें समग्रता में उसे देखें तो अगर ये एक चीज़ जो हमारे समाज में चिंतन के लिए आई है, तो मुझे लगता है कि ये जो कल्चरली डाइवर्स नेशन है उसको यूनिफाई करने के लिए एक बहुत बड़ा फैक्टर होगी। कोई नेशन नहीं है, मैं हो सकता है मेरी नॉलेज गलत हो, मेरी इंफॉर्मेशन गलत हो, in the world where you have these kind of diverse laws for a community based.
जी।
मेरे साथ लॉ के बड़े प्रमज्ञ लोग बैठे हैं, लेकिन मुझे लगता है कि ऐसा किसी कंट्री में नहीं है। तो why is it obtaining in India? India में क्यों नहीं हम एक लॉ रखें जिसमें सर्वधर्म संपन्नता हो, जिसमें सर्वधर्म समानता हो, जिसमें सर्वधर्म एक मतलब इक्वालिटी हो। तो हम क्यों नहीं ऐसा कर सकते? अगर बाकी विश्व के कंट्रीज कर रहे हैं, आज हमारा देश भी इसी चीज़ की तरफ देख रहा है, how to find universe unity in diversity.
जी।
तो मुझे लगता है कि ज़्यादा पेचीदगी बातें करने की बजाय अगर ये एक कानून का एक वो आ रहा है तो why should it make any community afraid of it? भय काहे का है? भय क्यों है? अगर भय है तो वो शायद, जैसे मैं अब किसी कम्युनिटी का नाम नहीं लेना चाहता, एक ही शरीयत से चलते हैं, ठीक है, कितना कुछ होता है कितना कुछ नहीं होता, क्या उसमें कानून करेगा क्या नहीं करेगा। हिंदू लॉ में भी कमियां हो सकती हैं, क्रिश्चियनिटी में बहुत कमियां हैं, ठीक है। अब अब अमित शाह जी को, यूनियन होम मिनिस्टर जी को एक डेलीगेशन मिला from the north east states, तो he assured them that the tribal communities will not be touched.
Christianity will not be touched. So I don't know उनकी जो कहने का वक्तव्य था उसका कितना महत्व है या कितनी इम्प्लीकेशंस हैं। सारे इनविटेशन जो हैं वो लॉ कमीशन ने मांगे हैं, ओपिनियन लॉ कमीशन ने मांगी है, and how does law commission articulate all this is a different kind of, we can't talk about it right now.
बिल्कुल। जी जी।
लेकिन ये है कि मुझे लगता है कि इस डाइवर्सिटी में जो कानूनन डाइवर्सिटी है इस कंट्री में, इसको यूनिफाई करने के लिए एक कॉमन सिविल कोड होना ही चाहिए।
मुझे एक, if I may speak here, एक डिफरेंट एस्पेक्ट दिख रहा है कि हम रिलीजियस ग्रुप्स की बात करते हैं।
ji please.
मुझे लगता है शायद, शायद I mean I belong to that community, yet you know there is a male does not want to loosen the grip.
Ji.
It's a male dominance which is creating the problems.
मैंने वो पहले ही आपको कहा था, विमेन एम्पावरमेंट के लिए ये बिल बन रहा है, चाइल्ड एम्पावरमेंट के लिए बिल बन रहा है, equality
Equality, yes,
इक्वालिटी की बात।
एंड एम्पावरमेंट के लिए बन रहा है।
yes, yes.
And I don't want to target any community, I don't want to target any religion.
Not at all, not at all, not at all.
It is because a section of society, which happens to be largely women, are feeling deprived and, uh, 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 exploited in a way. तो ये कहीं ना
And it's not only in any particular community, all over.
मतलब आप कह सकते हैं ये हम एक, एक ये जब हम Uniform Civil Code की बात कर रहे हैं, हम कोई कम्युनिटी स्पेसिफिक बात नहीं कर रहे हैं,
नहीं कर रहे हैं।
बिल्कुल।
we are talking about citizens specific
We are talking
Yes,
बात कि we all are citizens of India.
about Indians, Indians, Indian, yeah.
And जैसे आपने भी कहा सर कि आर्टिकल 14 की हमने बात करी, इक्वालिटी फॉर ऑल है, तो जब लॉ कहीं किसी भी, किसी भी बेसिस पे इक्वालिटी ही क्या चाहता है और डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना चाहता, तो यहाँ हम डिस्क्रिमिनेट नहीं हो सकते।
yes,
नहीं करना
एंड भारद्वाज जी ने कहा कि आप कहीं किसी भी नेशन की एग्जांपल ले लो, हमें बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, we can see an example in our own country.
ji.
हम्म,
yes.
Goa Daman Diu में पहले हम डिस्कशन कर रहे थे इनफॉर्मली, ऑलरेडी वहाँ पे Uniform Civil Code है।
Hmm.
इट वाज इन 1867 जब पुर्तगीज़ सिविल कोड एक्ट आया और वहाँ से वो एप्लीकेबल होना शुरू हुआ।
True, true.
1961 में यूटी बन गया गोवा दमन एंड दीव, 62 में they adopted Uniform Civil Code. तो वहाँ variety of communities are staying over there, even Portuguese, Parsis,
hmm, hmm.
जी।
many many community people are living over there. Hue and cry है क्योंकि हर तरह की पॉलिसी में, हर तरह के लॉ में इफ्स एंड बट्स होते हैं, वो होते हैं, और वो इफ्स एंड बट्स जो हैं they, they can be solve also.
इससे मत होते हैं। Of course.
वहाँ भी एक समय पे रहा कि नहीं Uniform Civil Code नहीं होना चाहिए, but at the spur of moment जो मुड़ कुड़ के जो बात आती है वहीं पे आ जाती है कि नहीं, एक सिमिलैरिटी बेसिस जब आप बात करते हो ना तो वहाँ पे आपके पास प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ज़्यादा होता है, प्रॉब्लम्स कम होती हैं,
या प्रॉब्लम
तो फिर फिर वो जो
प्रॉब्लम फिर
रेलीगेट हो जाती,
बिल्कुल।
रहती नहीं है।
रेलीगेट हो जाती है।
जो आपने शब्द यूज़ किया ना मुड़ किड़ के, गल उत्थे ही है कि ना तो मेल अपना डोमिनेंस छोड़ना चाहते हैं।
हम्म, हाँ जी,
मैं I am repeating it, I am sorry. And secondly जो डर है कि कस्टम्स हमारे हाथ से निकल जाएंगे। So I was reading the other day, one senior, very senior person had written कि हिंदूज मैरिज एक्ट में सेक्शन 7 He says शादी कैसे हो? He says the customs as acceptable to either of the parties. So in case custom is allowed, where is the problem?
Customs of either of the party.
Let Uniform Civil Code be there and individual customs can be, uh, kept sacrosanct.
Sir bigger picture आएगा जब पार्लियामेंट लॉ इनेक्ट करके हमें देता है Uniform Civil Code का।
True.
बट अगर हम अपनी हिस्ट्री ऑफ लॉ मेकिंग देखें, सारे ही लॉज, सारे कोड्स, तो वहाँ पे एक्सेप्शंस के लिए एक ऑलरेडी प्लेस रखी हुई है।
Hmm. Yes.
जो गुड कस्टम्स हैं of any diverse community, they had been made part of the law. Marriages की जब बात करते हैं, हिंदू मैरिजेस जो हैं वो प्रोहिबिटेड हैं within spindas, within prohibited degrees of relationships, but there also one exception has been given कि if the, if, if the custom of both the parties permit, then within spindas even marriage जो है वो अलाउड है, वैलिड मैरिज है।
Yes, yes, yes. Hmm. Marriages. Yes. Hmm.
Ceremonies can be any, it can be saptapadi और customary ceremony of either party.
Yes. True.
Similar is with other communities जिनके हम, जिनके लिए हम कह रहे हैं कि हम कॉमन हो जाए, सेम ही कॉन्सेप्ट वहाँ पे भी है मैरिज को related.
Uh, with, uh, so that's what I'm saying. UCC is not going to take away that.
UCC is not a new thing for us, I would say.
Yes. Yes.
हाँ, उसको जो एग्जीक्यूशन में जब लाना है ना, तो what my observation is कि it should not be taken in execution like a political agenda, it should be a constitutional mandate, जो कि ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट है।
बिल्कुल। जी।
है।
It is part and parcel of constitution.
And it was ingrained, it was ingrained in the constitution
True. Very right.
And बिल्कुल all, all, all personal laws जो हैं they had come from the constitution, that is the ground norm,
way back in nineteen forty, uh, fifty two.
True.
वही वहीं से आया है।
और सबसे बड़ी हैरानी ये होती है कि आज तक इतनी सरकारें आई, उन्होंने किसी ने भी इस एस्पेक्ट को टच नहीं किया, इसकी तरफ कोई इनिशिएटिव लेने की कोशिश नहीं की।
बिल्कुल।
और अगर आज कोशिश हो रही है सत्तर साल बाद, पचहत्तर साल बाद, तो इतना मुझे लगता है जिस चर्चा हो रही है, it's a healthy, healthy discussion which is happening and yes.
बिल्कुल। बिल्कुल।
और एक सवाल हम सबके दिमाग में ज़रूर ये आना चाहिए कि क्या कारण है कि पचहत्तर साल तक इस सवाल के ऊपर, uh, इस, इस क्लॉज के ऊपर, सेक्शन, आर्टिकल 44 के ऊपर, why were political parties so silent all this period?
बिल्कुल। और चर्चा को विराम देते हुए कई सारे पहलू, अ, इन हमारे एक्सपर्ट्स के ज़रिए सामने आए और ये बात बिल्कुल साम-, अ, साफ है कि ये किसी धर्म को लेकर नहीं है, सांप्रदायिक नहीं है, ये सुरक्षा बोध के लिए है, सभ्य समाज के लिए है, किसी पूजा पद्धति की अवमानना नहीं करता और ये समानता के सिद्धांत को बढ़ावा देता है। अ, ये सभी जो, अ, देश के नागरिक हैं प्रगति की दौड़ में बा-, बराबर की भागीदारी से आगे आ सकें। अ, धार्मिक मामलों में दखल अंदाजी नहीं है इसका मतलब, और किसी कौम की अस्मिता पर यह प्रहार नहीं करता है समान नागरिक संहिता। अ, अ, सभी हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं उनका हम धन्यवाद करते हैं। श्रो-, अ, दर्शकों, आप हमारा कार्यक्रम जो है यूट्यूब के चैनल में भी देख सकते हैं और मैं धन्यवाद करता हूं हमारे, अ, जो एक्सपर्ट्स हैं, अ, Anirudh Dhanda, Dhanda जी आपका, अ, madam Supinder Kaur आपका और Ajay Bhardwaj जी आपका कि हमारे स्टूडियोज़ में आए और समान नागरिक संहिता पर विभिन्न इशू के ज़रिए, विभिन्न मुद्दों के ज़रिए और विभिन्न उदाहरणों के ज़रिए प्रकाश डाला।
Thank you very much.
बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।
Thank you.
Thank you ji, thank you.
Thank you.